So hello everyone welcome back to channel. तो जैसे कि यहाँ पे CUET की आंसर की रिलीज़ हो चुकी है, इसके बाद से यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों को उनका रॉ स्कोर पता चल चुका है कि मतलब उनके यहाँ पे CUET में एस्टिमेट कितने बन रहे हैं मार्क्स। अब इस हिसाब से उनको यहाँ पे ये डाउट है कि क्या उन्हें दिल्ली यूनिवर्सिटी मिल भी पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा। एंड एक चीज़ जो मैं सबसे ज़्यादा देख रहा हूँ वो है यहाँ पे कॉलेज प्रेडिक्टर्स। बहुत सारे यूट्यूबर्स ने यहाँ पे कॉलेज प्रेडिक्टर तक लॉन्च कर दिया है, जिससे वो तुम्हारे रॉ स्कोर के बेसिस पे ये बता रहे हैं कि कौन सा कॉलेज मिल जाएगा। सीरियसली तो देखो, कॉलेज कोई भी तुम्हारा प्रेडिक्ट यहाँ पे नहीं कर सकता है। इवन दिल्ली यूनिवर्सिटी या फिर एनटीए भी ये नहीं बता सकते कि तुम लोगों को कौन सा कॉलेज मिलेगा। लेकिन हाँ, एक चीज़ हो सकती है जिससे तुम्हें ये पता चल जाएगा कि क्या तुम लोगों को DU में admission मिल भी पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा। क्योंकि देखो, मेरे पास यहाँ पे काफ़ी सारे कॉमेंट्स आ रहे हैं, मेरे पास Telegram पे काफ़ी सारे डीएम आ रहे हैं कि भैया हमारा जो स्कोर है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा कम आ रहा है, क्या हमें बस इतना बता दो कि यहाँ पे हमें दिल्ली यूनिवर्सिटी मिल भी पाएगी या फिर नहीं मिल पाएगी। हमें कॉलेज से कोई मतलब नहीं है, बस इतना बता दो कि क्या DU मिल पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा, वरना हम लोग कोई बैकअप सोच के रखते हैं। तो आज वाली वीडियो के अंदर मैं तुम लोगों को यहाँ पे सेफ स्कोर टाइप बताने वाला हूँ दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए। अब ये मैं तुम लोगों को यहाँ पे प्रीवियस ईयर के डेटा पे बताने वाला हूँ, क्योंकि इस बार भी उम्मीद लगाई जा रही है कि लास्ट ईयर जैसा ही यहाँ पे तुम लोगों को कट ऑफ देखने के लिए मिलने वाला है। तो आज वाली वीडियो के अंदर मैं यहाँ पे तुम लोगों को north campus, south campus and off campus, इन तीनों का मैं तुम लोगों को यहाँ पे सेफ स्कोर बताने वाला हूँ। अब अगर तुम्हारा इससे ऊपर स्कोर आ रहा है तो तुम लोग यहाँ पे सेफ हो दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए। अगर तुम्हारा इससे नीचे स्कोर आ रहा है तो फिर तुम लोगों को क्या करना है, तुम लोगों को यहाँ पे कोई सी भी बैकअप यूनिवर्सिटी चुन लेनी है। अब बैकअप यूनिवर्सिटी कोई ऐसी देखना जिसके अंदर तुम्हारा लो स्कोर में भी admission हो जाए, या तो तुम लोग स्टेट यूनिवर्सिटीज़ देख सकते हो या तो तुम लोग प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी देख सकते हो। तो सेफ स्कोर शो करने के लिए मैं तुम लोगों को सबसे पहले तो अपनी स्क्रीन के ऊपर लेके चलता हूँ। ओके, सो अब मैं यहाँ पे अपनी स्क्रीन पे आ चुका हूँ एंड जैसे कि तुम लोगों को मेरी यहाँ पे स्क्रीन शो भी हो रही होगी, तो इसके अंदर हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं मिनिमम स्कोर जो कि चाहिए दिल्ली यूनिवर्सिटी में admission लेने के लिए वो कितना होने वाला है। एंड ये जितना भी डेटा है यहाँ पे बेस होने वाला है प्रीवियस ईयर के सिनेरियो पे, लाइक 2022 में क्या था एंड 2023 के अंदर क्या देखने के लिए मिला था। इसी के साथ साथ इस वाली वीडियो के अंदर मैं तुम लोगों को सोर्स भी देने वाला हूँ कि यहाँ पे क्या सच में इतने पे admission हुआ भी था या फिर नहीं हुआ था। तो देखो, सबसे पहले तो हम लोग कोर्सेज़ की बात कर लेते हैं, तो तुम लोगों को यहाँ पे कितने कोर्सेज देखने के लिए मिलते हैं। तो यहाँ पे टोटल तीन कोर्सेज आते हैं, जो कि होता है humanities, then commerce, then science. अब ह्यूमैनिटीज़ के अंदर भी तुम लोगों को तीन कैंपसेस देखने के लिए मिलते हैं, north south off campus, commerce के अंदर भी नॉर्थ साउथ ऑफ कैंपस है एंड साइंस के अंदर भी नॉर्थ साउथ ऑफ कैंपस देखने के लिए मिल जाता है। अब भाई तुम लोग यहाँ पे मेरे को बता कैसे रहे हो कि यार हमारा स्कोर इतना बेटर है तो हम लोगों को क्या DU मिल सकता है या फिर नहीं मिल सकता। सबसे पहले तो तुम लोगों ने यहाँ पे अपना जो रॉ स्कोर है वो कैलकुलेट यहाँ पे कर लिया होगा, जब से यहाँ पे CUET की आंसर की आई थी, O M R sheet and then उसके बाद से यहाँ पे CUET की आंसर की रिलीज हुई थी। उसके बाद यहाँ पे मैच किया होगा तुम लोगों ने यहाँ पे स्कोर अपना। बट काफ़ी सारे लोगों ने यहाँ पे अभी तक जो अपना स्कोर है वो यहाँ पे मैच नहीं किया है। काफ़ी सारे लोगों के मेरे को कमेंट आ रहे हैं कि भाई इतने नंबर पे कौन सा कॉलेज मिल सकता है, इतने नंबर पे क्या हम लोग को DU मिल भी पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा। तो देखो, सबसे पहले तो मैं तुम लोगों को यहाँ पे इतना बताता हूँ, देखो अभी जो है ना वो नॉर्मलाइजेशन स्टिल रहती है। नॉर्मलाइजेशन के अंदर किसी के मार्क्स कम भी हो सकते हैं, किसी के मार्क्स बढ़ भी सकते हैं। तो ऐसा अज्यूम मत करो कि रॉ स्कोर के बेसिस पे तुम लोग का admission होने वाला है। जो तुम्हारा admission होगा वो result के बाद जो नॉर्मलाइज स्कोर होगा ना उसके बेसिस पे होने वाला है। बट उससे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि तुम लोग रॉ स्कोर एक बार अच्छे से चेक कैसे कर सकते हो। तो देखो, रॉ स्कोर चेक करने का सबसे ज़्यादा ईजी जो मेथड होता है वो है यहाँ पे DU BUDDY APP. अब DU BUDDY APP पे तुम लोग को यहाँ पे रिस्पॉन्स शीट चेकर देखने के लिए मिल जाता है।
ना ये जो रिस्पॉन्स शीट चेकर है, इस पर तुम लोग क्लिक करके अपनी जो रिस्पॉन्स शीट है वो चेक कर सकते हो। आप करना कैसे, ये मैं तुम लोग को बताता हूँ। तो देखो जैसे रिस्पॉन्स शीट चेकर पे क्लिक कर दोगे, यहाँ पे तुम लोगों को सबसे पहले अपना बोर्ड सिलेक्ट कर लेना है, स्कूल नेम सिलेक्ट कर लोगे एंड सिटी सिलेक्ट कर दोगे। इसके बाद तुम लोगों को यहाँ पर अपने मार्क्स डालने हैं, जो कि तुम लोग क्लास ट्वेल्थ के अंदर आए, लाइक फिजिक्स में मैंने डाल दिया एंड ऐसे तुम लोग और सब्जेक्ट में भी डाल सकते हो। अब इसके बाद तुम लोगों को यहाँ पर अपनी जो CUET की ओ एम आर शीट है उसकी यहाँ पे लिंक डाल देनी है। तुम लोग लिंक भी पेस्ट कर सकते हो या फिर अगर तुम्हारे पास लिंक नहीं है तो तुम लोग यहाँ पे अपनी जो ओ एम आर शीट की जो इमेज है वो भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। लाइक जैसे तुम लोग यहाँ पे इमेज अपलोड कर दोगे वो उससे भी काम चल जाएगा। बाकी इसके बाद होगा क्या, तो देखो तुम लोगों को कुछ इस तरीके से ओ एम आर शीट मिल जाएगी। अब इसके बाद तुम लोगों को कुछ डिटेल भरनी है कि तुम्हारे यहाँ पे CUET का सब्जेक्ट कौन सा है। इसके बाद तुम लोग एग्जाम डेट फिलअप कर दोगे कि कौन सी डेट को एग्जाम हुआ है एंड सेट कौन सा था उसके अंदर, तो ये सब फिलअप कर लोगे ना जैसी। इसके बाद तुम लोगों को यहाँ पे तुम्हारी रिस्पॉन्स शीट में आंसर मिल जाएगा कि तुम्हारे कितने जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे सही हुए, कितने क्वेश्चन गलत हुए, अब तुम्हारा टोटल स्कोर कितना बन रहा है, ये सब तुम लोगों को मिल जाएगा। इसी के साथ साथ यहाँ पे तुम लोगों को दिख भी जाएगा कि रिस्पॉन्स तुम्हारा क्या था एंड आंसर इसका सही क्या है एंड इसके बाद मार्किंग कैसे हुई है, किसमें तुम्हारा माइनस वन हुआ है, किसमें तुम्हारा प्लस फाइव देखने के लिए मिल रहा है। तो वन क्लिक के अंदर ही तुम लोग यहाँ पे ईजिली अपना जो CUET का स्कोर है वो यहाँ पे चेक कर सकते हो। बाकी ऐसी तुम लोग यहाँ पे और सब्जेक्ट्स का भी कर सकते हो। इसके बाद तुम लोग यहाँ पे अपनी एलिजिबिलिटी भी चेक कर सकते हो। अब एलिजिबिलिटी कैसे चेक करनी है, मान लो कि मैंने यहाँ पे अपने जो तीन सब्जेक्ट है वो यहाँ पे डाल दिए थे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स एंड यहाँ पे इंग्लिश। तो इसके बाद मेरे को पता चल रहा है कि भाई मैं बीएससी ऑनर्स स्टैटिस्टिक्स के अंदर भी एलिजिबल हूँ। तो ऐसी तुम लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो DU BUDDY APP के अंदर। यहाँ पे तुम लोगों को टोटल मार्क्स भी मिल जाएंगे, इस कोर्स के अंदर तुम्हारे कितने मार्क्स बन रहे हैं वो भी तुम लोगों को यहाँ पे दिख जाएंगे। जैसे कि स्टैटिस्टिक्स के अंदर मेरे 149 मार्क्स बन रहे हैं। अब इसके बाद तुम लोगों को लीडर बोर्ड भी देखने के लिए मिल जाएगा कि लीडर बोर्ड में यहाँ पे और लोगों के कितने मार्क्स बन रहे हैं भाई इस कोर्स के लिए। तो देखो जैसे सबसे नंबर वन पे जो स्टूडेंट है उसके यहाँ पे 782 बन रहे हैं, then यहाँ पे 772 है, 764 है एंड ऐसी करके तुम लोगों को यहाँ पे रैंक भी देखने के लिए मिल जाएगी। तो DU BUDDY APP पे तुम लोगों को यहाँ पे रैंक का फीचर भी मिल जाएगा, जिसके अंदर तुम लोगों को ये पता चलेगा कि तुम्हारे यहाँ पे कितनी रैंक बन रही है। तो वन क्लिक में तुम लोग रिस्पॉन्स शीट चेक कर सकते हो, तुम लोगों को कोर्स की एलिजिबिलिटी मिल जाएगी। इसी के साथ तो तुम लोग अपनी रैंक भी चेक कर सकते हो। तो DU BUDDY APP तुम लोगों को वन स्टेप सॉल्यूशन देखने के लिए मिल जाता है। लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो वहाँ से जाकर जल्दी से डाउनलोड कर लो। तो अब बात करते हैं हमारे यहाँ पे सेफ स्कोर की कि भैया नॉर्थ कैंपस में admission लेने के लिए कितना सेफ स्कोर होना चाहिए। अब बेस्ट कैंपस होता है दिल्ली यूनिवर्सिटी का पूरा एंड ये जो तुम लोगों को यहाँ पे पीडीएफ है वो मेरे Telegram चैनल पे अवेलेबल मिल जाएगी। तो Telegram चैनल तुम लोग ज्वाइन कर सकते हो, लिंक उसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जल्दी से जाकर डाउनलोड कर लेना। बाकी देखो बैचलर ऑफ आर्ट्स की बात करें तो यार 750 प्लस स्कोर तुम लोगों को चाहिए नॉर्थ कैंपस में admission लेने के लिए। अब मैं यहाँ पे तुम लोगों को टॉप कोर्सेज की बात बता रहा हूँ कि अगर तुम लोग यहाँ पे हिस्ट्री ऑनर्स के लिए जाते हो, पोल साइंस ऑनर्स के लिए जाते हो, तो तुम लोगों को इतना जो स्कोर है ना वो कंपलसरी रखना ही रखना है। अगर तुम्हारा 750 प्लस आ रहा है तभी तुम लोग यहाँ पे बी ए ऑनर्स में एलिजिबल हो नॉर्थ कैंपस के लिए, क्योंकि इतने जो मार्क्स है ना वो यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के आ जाते हैं। नॉर्थ कैंपस में admission लेने के लिए 750 प्लस बी ए ऑनर्स में होना ही चाहिए। इसी के साथ साथ अब मैं तुम लोगों को बी कॉम ऑनर्स की बात बताऊं तो यार 760 प्लस होना चाहिए। भाई बी कॉम ऑनर्स में सबसे ज़्यादा कंपटीशन होता है दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर। जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पे बी कॉम ऑनर्स को ज़्यादातर टारगेट कर रहे होते हैं। अस्सी हज़ार के आसपास जो स्टूडेंट्स हैं वहाँ पे बी कॉम ऑनर्स को टारगेट करते हैं। तो इसमें यहाँ पे कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा रहता है, जिस वजह से इसकी जो कट ऑफ है सबसे ज़्यादा हाई जाती है।
सेवन सिक्सटी प्लस अगर तुम्हारे मार्क्स आ रहे हैं तो तुम लोगों को यहाँ पे नॉर्थ कैंपस मिल सकता है। बाकी अब हम लोग साइंस के कोर्सेज की बात करें, साइंस कोर्सेज की कट ऑफ है ना वो यहाँ पे ज़्यादा नहीं जाती। लाइक पीसीएम में अगर तुम्हारे थ्री फिफ्टी प्लस बन रहे हैं, अब मैं ये जो स्कोर कार्ड है ये तुम लोगों को यहाँ पे सिक्स हंड्रेड में से बता रहा हूँ, तो सिक्स हंड्रेड में से अगर तुम्हारे थ्री फिफ्टी प्लस आ रहे हैं पीसीएम के अंदर तो तुम लोग यहाँ पे नॉर्थ कैंपस के लिए एलिजिबल हो। इसी के साथ साथ पीसीबी में अगर फोर फिफ्टी प्लस आ रहे हैं तो तुम लोग को S J D B Khalsa type college मिल जाएंगे। फाइव हंड्रेड प्लस आ रहे हैं तो तुम लोग को यहाँ पे जो जो टॉप कॉलेज है नॉर्थ कैंपस के वो भी मिलने के चांसेस बने रहते हैं। तो ये बात तो यहाँ पे नॉर्थ कैंपस की थी, बट देखो उससे पहले ये जान लो कि जो कॉम्पिटिशन है ना वो यहाँ पे धीरे धीरे बढ़ रहा है हर ईयर में। तो इसी के लिए तुम लोग क्या कर सकते हो, तुम लोग को यहाँ पे अलॉटमेंट के डिफरेंट स्क्रीनशॉट देखने के लिए मिल जाते हैं। लाइक ये यहाँ पे सीसीएस के अलॉटमेंट स्क्रीनशॉट है जो कि तुम लोगों को Telegram चैनल पे मिल जाएंगे। बाकी जो कट ऑफ होती है उस पर मैंने काफ़ी सारी वीडियोस ऑलरेडी बना भी रखी है, तो तुम लोग वो भी चेकआउट कर सकते हो। लेकिन अगर तुम लोग को यहाँ पे अलोकेशन के स्क्रीनशॉट देखने हैं तो देखो मैंने यहाँ पे लिंक अटैच कर रखी है, लाइक ये फर्स्ट स्क्रीनशॉट की है, देन सेकंड की मिल जाती है, देन ये डेटा है थोड़ा सा। तो जैसे तुम लोग यहाँ पे इन लिंक्स पे क्लिक करोगे ना, मान लो मैंने इस लिंक पे क्लिक किया एंड मेरे यहाँ पे जो Telegram का चैनल है वो ओपन हो जाएगा। अब जो Telegram का चैनल ओपन होगा इसके अंदर देखो तुम लोग का लोकेशन मिल जाएगा। मैं इसको यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ, ओपन फाइल पे जैसे ही क्लिक करूँगा तो देखो मेरे को यहाँ पे अलोकेशन के स्क्रीनशॉट मिल गया कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में यहाँ पे कितने नंबर पर लोकेशन हुए हैं। तो ऐसी यहाँ पे ये तुम लोग भी चेकआउट कर सकते हो। बाकी अगर देखो तुम लोगों को देखना है तो यार इसकी जो लिंक है वो तुम लोगों को मेरे डायरेक्टली पीडीएफ में ही मिल जाएगी। पीडीएफ भी Telegram चैनल पर अवेलेबल है, तो तुम लोग चेक कर सकते हो। बाकी अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे साउथ कैंपस के कुछ कॉलेजेस की कि यार साउथ कैंपस कितने नंबर पर मिल जाता है। तो देखो अगर तुम लोग यहाँ पे बैचलर ऑफ आर्ट्स में एडमिशन लेना है, लाइक बी ऑनर्स के कोर्सेज चाहिए या फिर बी ए प्रोग्राम के कोर्सेज चाहिए, तो 650 मार्क्स पे तुम लोग को एडमिशन मिल सकता है यहाँ पे साउथ कैंपस के अंदर। 650 प्लस आ रहे हो तो तुम लोग यहाँ पे साउथ कैंपस के लिए सेफ हो। लेकिन वहीं अब हम लोग बात कर लेते हैं बी कॉम ऑनर्स जैसे कोर्सेज में। बी कॉम ऑनर्स जैसे कोर्सेज में तुम लोग को 710 प्लस चाहिए अगर तुम लोग को यहाँ पे साउथ कैंपस के कॉलेज में एडमिशन लेना है तो, क्योंकि यार सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिशन बी कॉम ऑनर्स में ही होता है। यहाँ पे तुम लोग की हाई कट ऑफ जाती है, काफ़ी ज़्यादा हाई चले जाती है कट ऑफ, क्योंकि बी कॉम ऑनर्स के अंदर सीटें भी उतनी ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। तो साउथ कैंपस के अगर तुम लोगों को कॉलेजेस में एडमिशन लेना है तो तुम लोगों को seven hundred ten plus score करना पड़ेगा जनरल कैटेगरी के लिए। बाकी अगर तुम लोग ओबीसी से बिलोंग करते हो तो तुम्हारा 550 या फिर 500 मार्क्स पे भी एडमिशन हो सकता है साउथ कैंपस के कॉलेजेस के अंदर। बाकी अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे बैचलर ऑफ साइंस की। तो पीसीएम में अगर 300 प्लस स्कोर आ रहा है आउट ऑफ 600 तो तुम लोग सेफ हो यहाँ पे साउथ कैंपस के लिए। पीसीबी में अगर तुम लोग का 400 प्लस आ रहा है तो तुम लोग यहाँ पे सेफ हो साउथ कैंपस के लिए। बाकी अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे ऑफ कैंपस कॉलेजेस की कि ऑफ कैंपस कॉलेजेस में यहाँ पे कितनी कट ऑफ जाती है। तो देखो यहाँ पे अगर तुम लोग आर्ट्स से बिलोंग करते हो तो 550 मार्क्स में तुम लोग को एडमिशन मिल जाएगा। बाकी कॉमर्स में यहाँ पे 650 प्लस अगर मार्क्स आ रहे हैं तो तुम लोग को डिसेंट कॉलेज मिल जाएगा। लाइक लास्ट ईयर जो बी कॉम मिला था ना वो यहाँ P G D A V college में 650 मार्क्स पर लोकेट हुआ था। तो तुम लोग यहाँ पे इस बार भी उम्मीद लगा सकते हो कि 650 तक अगर तुम्हारा स्कोर आया तो तुम लोग को ऑफ कैंपस में बी कॉम या फिर बी कॉम ऑनर्स जैसे कोर्सेज मिल जाएंगे। अगर तुम लोग इससे नीचे जाते हो, लाइक 650 से नीचे जाके 600 तक रुकते हो, तो 600 के बाद से यहाँ पे तुम लोगों को जो कॉलेजेस मिलेंगे वो यहाँ पे इवनिंग कॉलेजेस होंगे। 650 प्लस अगर तुम्हारे आ रहे हैं तो तुम लोगों को यहाँ पे डिसेंट कॉलेजेस मिलना स्टार्ट हो जाएंगे।
बाकी अगर तुम लोग यार बीएससी से बिलोंग करते हो ना तो देखो 200 नंबर पे भी तुम लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा पीसीएम वाले जो कोर्सेज होते हैं। लाइक मान लो तुम लोग फिजिक्स ऑनर्स के लिए जाते हो या फिर केमिस्ट्री ऑनर्स के लिए जाते हो तो 200 मार्क्स पे भी तुम लोग यहाँ पे ऑफ कैंपस में एडमिशन मिल जाएगा। बाकी पीसीबी की बात करें तो यार पीसीबी में यहाँ पे कंपटीशन अगेन ज़्यादा होता है, तो इस वजह से यहाँ पे 350 मार्क्स पे ही तुम लोगों का एडमिशन मिल पाएगा। बाकी कुछ ऐसे कोर्सेज भी देखने के लिए मिलते हैं जिनके अंदर यहाँ पे कंपटीशन सबसे ज़्यादा रहता है, जिनकी वजह से कट ऑफ हाई चले जाती है। तो देखो कॉमर्स के अंदर कौन से कोर्सेज है, सबसे ज़्यादा जो कॉम्पिटिशन है वो कॉमर्स के कोर्सेज में ही रहता है। तो कॉमर्स में यहाँ पे बी कॉम ऑनर्स हो गया, बी कॉम प्रोग्राम हो गया, बी एम एस हो गया, या फिर बी बी ए या फिर बी बी ई, इन टाइप के जो कोर्सेज होते हैं ना, इनके अंदर यहाँ पे सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिशन होता है कॉमर्स के लिए। एंड जो कॉमर्स के कोर्सेज होते हैं ना, मेनली उसी में सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिशन होता है DU के अंदर। इसके बाद आते हैं यहाँ पे ह्यूमैनिटीज़ के कोर्स। अब ह्यूमैनिटीज़ के कोर्स में किसमें कॉम्पिटिशन ज़्यादा होता है, बी ए ऑनर्स हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, या फिर इकोनॉमिक्स ऑनर्स हो गया। इकोनॉमिक्स ऑनर्स का DU में प्लेसमेंट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इस वजह से कॉम्पिटिशन भी काफ़ी ज़्यादा रहता है। या फिर बी ए प्रोग्राम का एक कॉम्बिनेशन हो गया हिस्ट्री प्लस पोल साइंस, इसको काफ़ी सारे लोग टारगेट करते हैं जो कि यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं। बाकी देखो यार जो साइंस के कोर्सेज है ना, उनके अंदर उतना ज़्यादा कॉम्पिटिशन नहीं रहता, लेकिन फिर भी कुछ कोर्सेज होते हैं लाइक कंप्यूटर साइंस ऑनर्स हो गया, मैथमेटिक्स ऑनर्स हो गया, स्टैटिस्टिक्स ऑनर्स हो गया, तो इनके अंदर कॉम्पिटिशन ज़्यादा रहता है। बाकी पीसीबी की बात करूँ तो जूलॉजी हो गया, इन सारे जो कोर्सेज हैं इनके अंदर कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा रहता है, इस वजह से ये जो कोर्सेज है इनकी जो कट ऑफ है वो काफ़ी ज़्यादा चली जाती है। बाकी ये वाली वीडियो रहेगी यहीं तक। अगर तुम लोगों ने यार ये वीडियो पूरी देख लिया है तो यार लाइक ज़रूर से कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए बाय बाय।